राम राम दोस्तों। दोस्तों आज का मार्केट sideways रहा और sideways मार्केट की मैंने आपको पहचान बताई है, बहुत बार डिस्कशन किया है। और हमारा एक और डिस्कशन हुआ था कल, अगर आपके याद हो, पूरा फोकस होने वाला था 54,000 पे। क्यों होने वाला था पूरा फोकस 54,000 पे? क्योंकि 23 को भी ध्यान से अगर आप देखेंगे लगभग मार्केट ने आधे से ज्यादा समय स्पेंड किया था इससे नीचे टाइम स्पेंड करते हुए, यानी कि हर बार मार्केट इसका breakout देने की कोशिश कर रहा था लेकिन दे नहीं पाया था। जब breakout आया वो मोमेंटम भी कोई खास नहीं था। आज एक बहुत बेहतरीन वीडियो आने वाली है आपके लिए 7 बजे, उसे जरूर देखना, जहां पे मैंने आपको चार्ट रीडिंग के बारे में एक्सप्लेन किया है। अब तब आपको ये डिटेलिंग काफी डिटेल में समझ में आएगी कि मार्केट में क्या मोमेंटम होता है, कैसे, क्योंकि ये सारी चीजें मैंने उस चार्ट रीडिंग में चार्ट को कैसे रीड किया जाता है, अगर आपको प्रॉफिट बनाना है तो उस वीडियो को जरूर जाके देखना। इंतजार करना 7 बजे का आज। तो यहां पे हमने क्या देखा, मार्केट में एक जो पहली कैंडल बनी, अगर आप इसके हाई को मार्क कर लेंगे और इसके लो को मार्क कर लेंगे, ध्यान से अगर आप देखेंगे ना तो इसके हाई का आपको breakout मिला है, ना ही इसके लो का आपको breakdown मिला है, लास्ट में मिला है, लेकिन फिर से मार्केट ने ऊपर ही इसको क्लोजिंग करते हुए दिखाई दिया। लेकिन जरूरी बात हमारे लिए क्या थी, जरूरी ये बात थी कि 54,000 पे मार्केट क्या रिएक्शन देगा, तो इसके नीचे ही मार्केट ने क्लोजिंग दिया। अगर क्लोजिंग इसके नीचे मार्केट दे रहा है तो आपको कुछ गिरावट की पॉसिबिलिटी हो सकती है। अगर मार्केट प्रीवियस डे लो से नीचे चला जाता है तो आपको कुछ गिरावट मार्केट में देखने को मिल सकती है। क्या क्या सपोर्ट जोन रहेंगे वो हम आगे डिस्कशन करेंगे, लेकिन पहले एक चीज और देख लो भाई, मैं काफी दिनों के साथ आपके लिए बोलिंजर बैंड भी एक्सप्लेन कर रहा हूं और आरएसआई भी एक्सप्लेन कर रहा हूं। आज जो मैं आपको समझाने वाला हूं इसे ध्यान से समझो। मार्केट sideways था, ध्यान दो, पहले ट्वेंटी थर्ड को ध्यान दो, ट्वेंटी थर्ड को भी मार्केट sideways था, आरएसआई भी sideways था, लेकिन आज भी मार्केट sideways था, लेकिन आरएसआई वीक था। फिर से ध्यान से समझो मैं क्या समझाना चाह रहा हूं। ट्वेंटी थर्ड को मार्केट sideways था, आरएसआई भी sideways था, लेकिन आज भी मार्केट sideways था, लेकिन आरएसआई वीक था। ये मार्केट की स्ट्रेंथ को बताता है, यानी कि ये क्लियर क्लियर बता रहा है आपको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे कि मार्केट में वीकनेस है। एक छोटे टाइम फ्रेम पे डिस्कशन कर रहे हैं। आइए अब इसे बड़े टाइम फ्रेम पे समझते हैं कि बड़े टाइम फ्रेम पे ये क्या दिखा रहा है। अगर आप वन डे के टाइम फ्रेम पे आएंगे तो वन डे के टाइम फ्रेम पे भी मैं आपके साथ एक डिस्कशन काफी दिनों से कर रहा हूं। क्या डिस्कशन कर रहा हूं कि मार्केट बोलिंजर बैंड से बाहर है, यहां पे बाहर निकला था, इस दिन भी बाहर रहा, इस दिन भी बाहर रहा, इस दिन भी बाहर रहा, आज ये अंदर आने की कोशिश कर रहा है। मैंने आपको समझाया था दो तरीके होंगे अंदर आने के। पहला तरीका, या तो ये वहीं पे sideways हो जाएगा और बोलिंजर बैंड में खिंचाव आएगा तभी अंदर आ जाएगा।
दूसरा तरीका क्या होगा, ये एक रिट्रेसमेंट दिखाएगा। तो अभी ये sideways दिखा रहा है, जब तक कि अपने यहाँ पे अपने प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन नहीं दे देता तब तक इसके sideways होने के चांसेस है। यानी कि sideways भी रहेगा तब भी ये बोलिंजर बैंड के अंदर आ जाएगा। लेकिन आरएसआई पे हम नजर रखेंगे, क्योंकि आरएसआई अगर 70 का ब्रेकडाउन देता है तो इसका मतलब और भी नेगेटिव आ सकता है, ये 60 तक जाने की पॉसिबिलिटी इसकी हो सकती है। अगर इसमें गिरावट आई तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट तो ये एरिया रहने वाला है, मैं आपको पहले भी समझा चुका हूं इस एरिया में। क्यों? क्योंकि जब ऑल टाइम हाई लगा था ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बना था, अब मार्केट इसका ब्रेकआउट दे रहा है, हो सकता है इसे रिटेस्ट करने आ रहा हो फिर बाउंस करेगा, ये एक प्राइस एक्शन बनाने की कोशिश कर रहा हो, ये भी तो एक तरीका हो सकता है। तो इसलिए हम इसे ऑब्जर्व करेंगे, हम घबराएँगे तब जब मार्केट ये जो प्रीवियस हाई था इससे नीचे प्राइस सस्टेन करना शुरू कर जाएगा। मोटे शब्दों में अगर मैं सीधे शब्दों में आपको समझाने की कोशिश करूँ, अगर 53,000 से नीचे प्राइस सस्टेन करने लगा तो इसका मतलब मार्केट में और भी गिरावट आ सकता है और ये मिडिल बोलिंजर बैंड तक जा सकता है, ये प्रोबेबिलिटी हो सकती है, क्योंकि फिर मार्केट के लिए सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज इस एरिया में बन जाएगी और अगर ये खिंचाव आएगा तो मिडिल बोलिंजर बैंड भी आपको ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा। समझ में आ रही है कि नहीं चीजें? तो इसलिए इन चीजों को ऑब्जर्व किया करो, समझा करो इन्हें इन्हें। आइए मैं कुछ और चीजें भी आपको एक्सप्लेन करता हूं, एक प्राइस एक्शन भी एक्सप्लेन करते हैं, ये भी मैं आज की वीडियो में आपको समझाऊँगा जो 7 बजे वीडियो आने वाली है। वहां मैंने आपको एक sideways मार्केट भी एक्सप्लेन किया है। अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे, काफी ध्यान देना, इसे थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूं। Okay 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 okay, अब ध्यान से समझना भाई, मार्केट में अगर आप देखेंगे ये ट्वेंटी थर्ड को एक रेजिस्टेंस जोन बना था, आज भी मार्केट ने इसे ही एक रेजिस्टेंस जोन बना दिया। ट्वेंटी थर्ड को नीचे भी एक रेजिस्टेंस जोन बना था, लेकिन ब्रेकआउट देके सपोर्ट लिया था। आज के दिन ये पूरा सपोर्ट जोन बना रहा। अगर मार्केट कल को भी इसी एरिया में घूमा, हमारे किसी भी काम का नहीं है, कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिलने वाली है, कोई मोमेंटम नहीं मिलने वाला है, वो सिर्फ और सिर्फ आपका प्रीमियम गलाएगा, बाकी आपको कोई मोमेंटम मार्केट नहीं दे पाने का। दूसरी चीज अगर आप यहां पे देखेंगे, अगर ये इसका ब्रेकडाउन दे देता है तो दो पॉसिबिलिटी हो जाएगी हमारे सामने। पहली, ये 54,000 से नीचे प्राइस सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। दूसरी पॉसिबिलिटी, ये जो पैटर्न बन रहा है इस पैटर्न का ब्रेकडाउन देने की कोशिश कर रहा है। तो यानी कि आपके लिए फिर खुले ऑफर हो जाएँगे मार्केट में नेगेटिव साइड अपॉर्चुनिटी के लिए, क्योंकि यहाँ पे एक बहुत छोटा सा स्टॉप लॉस लगेगा। और सोने पे सुहागे वाली बात ये हो जाएगी कि मार्केट अगर यहाँ पे शूटिंग स्टार बना दे या पिन बार बुलिश कैंडल बना दे या फुल बॉडी कैंडल बना दे या फिर बियरिश इंगल्फिंग बना दे, वो और ज्यादा बेहतर है। दूसरी तीसरी चीज भी यहाँ पे ऑब्जर्व करो, चार चीजें हैं यहाँ पे।
प्रीवियस डे क्लोजिंग भी आपकी यहीं के पास है, उससे भी नीचे प्राइस सस्टेन रहेगा। चौथी चीज है आपका प्रीवियस डे लो भी यहीं पे, इसका भी आपको ब्रेकडाउन मिल जाएगा। इसके ब्रेकडाउन मिलते ही फिर ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन जाएगा हमारे लिए, जो कि हमने ट्वेंटी थर्ड को देखा था। क्लियर हो गया? तो ये तो डिस्कशन हो गया। अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन देता है, ऐसा भी तो हो सकता है मार्केट इस पे सपोर्ट लेके बाउंस करे, तो इसका मतलब 54,000 से ऊपर प्राइस सस्टेन करेगा। लेकिन हमारे सामने एक रुकावट और ला दी है मार्केट ने, कौन सी? ये रेजिस्टेंस जोन की। तो यानी कि जब तक इस रेजिस्टेंस जोन का ब्रेकआउट नहीं मिल जाता तब तक आप एग्रेसिव नहीं हो सकते ऊपर की साइड। हालांकि इस वाली कैंडल में मार्केट ने ब्रेकआउट देने की कोशिश की थी और ये देखो कितना बेहतरीन ट्रैप किया मार्केट ने। इसलिए मैं कहता हूं कि प्रॉपर कैंडल के क्लोज होने का इंतजार किया करो और उसके बाद फॉलोअर कैंडल बनने का इंतजार किया करो। ये, ये कल वाली वीडियो में मैंने अपने आपको समझाया था, अगर आपने नहीं देखी तो कल वाली वीडियो जाके देख लेना, वहां पे मैंने आपको समझाया था। हर रोज अब मैं आपको एक वीडियो प्रोवाइड करूंगा, कोशिश करूंगा मैं हर रोज नहीं तो हर दूसरे दिन, अभी कई दिनों से लगातार आ रही है, हर रोज आ रही है, क्योंकि किसी किसी दिन टाइम नहीं मिलता, क्योंकि अब मैं चाहता हूं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इतना बेहतरीन कंटेंट प्रोवाइड किया जाए, तो इसलिए कोई भी वीडियो मिस मत किया करो। मैंने आपको लर्न टू अर्न वाली जो प्लेलिस्ट बनाई थी उसे घोट के पी जाओ, बहुत मतलब हर चीज देखो और उस पर काम करो। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, अब मार्केट को इसका जब ब्रेकआउट देगा तब पॉजिटिव साइड कॉन्फिडेंस आएगा, उससे पहले आपको पॉजिटिव साइड कॉन्फिडेंस नहीं आ सकता है, क्योंकि मार्केट एक बार ट्रैप कर चुका है और मल्टीपल टाइम रिजेक्शन दिखा चुका है। ये चीज समझ में आ गई। दूसरी चीज, आज वाली जो वीडियो आएगी उसमें मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, मैं यहां पे भी आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। अगर रेजिस्टेंस जोन का मार्केट ब्रेकआउट देना चाह रहा है, अगर इसके यहां टाइम स्पेंड करके तब ब्रेकआउट देगा, तब सोने पे सुहागे वाली बात हो जाएगी, पॉजिटिव साइड बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। ठीक वैसे अगर ब्रेकडाउन देना चाहता है तो पहले यहीं पे टाइम स्पेंड करे, ब्रेकडाउन दे दे। जैसे यहां पे टाइम स्पेंड कर रहा था, अगर ब्रेकडाउन दे देता तो नेगेटिव साइड आपके लिए कॉन्फिडेंस एकदम से आ जाता, लेकिन मार्केट बाउंस कर गया तो ना तो पॉजिटिव साइड इसलिए इसलिए जाने छोड़ा और ना ही नेगेटिव साइड के लिए इसने मौका छोड़ा। तो इसलिए हम क्या देखेंगे, अगर टाइम स्पेंड करके ब्रेकडाउन देगा तो ज्यादा बेहतर है। या फिर कई केसेस मैंने ऐसे भी ऑब्जर्व करे, अगर ब्रेकडाउन देके एक बार रिटेस्ट करने आ जाए और फिर मोमेंटम दिखा दे, ये भी बहुत बेहतरीन प्राइस एक्शन आपके लिए बनता है। इन चीजों पे भी आप नजर रखते हुए चलेंगे। आइए एक नजर अब पिवट पॉइंट पे भी डाल लेते हैं कि पिवट पॉइंट हमें क्या कह रहा है। अगर हम डिस्कशन करेंगे, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखा रहा है तो उस सिचुएशन पे जो आपके लिए पहले रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटी हो सकती है 54,189 पे हो सकती है। अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट देता है जो आपके लिए दूसरे रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटीज हो सकती है। इसका डिस्कशन करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, ये आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई analysis video है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर मार्केट के लिए दूसरा ब्रेकआउट मिलता है तो रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटीज 5296 के अराउंड हो सकती है। अगर इसका भी ब्रेकआउट मिलता है जो आपके लिए तीसरे रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटीज है, ये 54,474 के अराउंड आपके लिए अगले रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटीज हो सकती है। वहीं पे अगर bank nifty में आपको एक नेगेटिव मूव देखने को मिलता है तो उस सिचुएशन पे जो आपके लिए पहले सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है 53,838 के अराउंड हो सकती है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दिया जो आपके लिए दूसरे सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है, ये 53,736 के अराउंड हो सकती है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिला जो आपके लिए तीसरे सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है, ये 53,558 के अराउंड आपके लिए तीसरे सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है। अब गैप अप ओपनिंग और गैप डाउन ओपनिंग को भी समझ लेते हैं। जैसे कि हमने डिस्कस कर लिया, ऊपर ये एक रेजिस्टेंस जोन है, नीचे एक ये सपोर्ट जोन है। अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है, इस एरिया में कहीं भी गैप अप ओपन हो, हमारे किसी काम का नहीं है। ना तो ये पॉजिटिव साइड अपॉर्चुनिटी देगा, ना ही नेगेटिव साइड अपॉर्चुनिटी देगा। क्यों पॉजिटिव साइड नहीं देगा? क्योंकि पॉजिटिव साइड अपॉर्चुनिटी मिलेगी जब मार्केट इस रेंज का ब्रेकआउट दे देगा, यानी कि अपने प्रीवियस डे हाई का ब्रेकआउट दे देगा। क्योंकि अगर यहां से मल्टीपल टाइम रिजेक्शन ले रहा है, अगर गैप अप ओपन होके फिर से रिजेक्शन ले लिया, अब काफी लोग सोचेंगे अगर रिजेक्शन ले रहा है तो नेगेटिव साइड पोजीशन बना लेते हैं, वो गलती भी मत करना, क्योंकि नीचे आते समय इसके लिए सपोर्ट कहीं हो जाएंगे। 54,000 का सपोर्ट पड़ेगा पहले, फिर आपके लिए प्रीवियस डे क्लोजिंग का सपोर्ट पड़ेगा, फिर आपके लिए प्रीवियस डे लो का सपोर्ट पड़ेगा, और ये प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग भी सपोर्ट है। यानी कि नेगेटिव साइड तो ये और भी ज्यादा खतरनाक है, यानी कि नेगेटिव साइड भी अपॉर्चुनिटी तब बनेगी जब प्रीवियस डे लो से नीचे प्राइस सस्टेन करने लग जाएगा, तभी आपको नेगेटिव साइड अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी, नहीं तो आपको नेगेटिव साइड अपॉर्चुनिटी भी देखने को नहीं मिलेगी। तो करना क्या है, अगर गैप अप ओपन होके यहां टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट दे देता है तो पॉजिटिव साइड प्लान करेंगे, नहीं तो अगर रिवर्सल आ जाता है तो कुछ नहीं करना है, शांति से आपको बैठ जाना चाहिए। वहीं पे अगर गैप डाउन ओपनिंग प्लान होती है, जैसे कि मैंने आपको कहा कि इस एरिया में आपका 54,000 हो गया, आपका प्रीवियस डे क्लोजिंग हो गया, आपका प्रीवियस डे लो हो गया, और ये वाला एक सपोर्ट जोन हो गया। अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है तो इसका मतलब मार्केट इन सभी से नीचे जाएगा, नीचे जाएगा तो इन सभी का ब्रेकडाउन मिल चुका, ब्रेकडाउन मिल चुका तो आप जानते हैं अगर कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, ब्रेकडाउन मिलता है तो उसकी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है, तो ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन जाएगा। अगर फिर रिवर्सल आके यहां पे मार्केट टाइम स्पेंड करने लगे तो इसका मतलब साइडवेज जाने की पॉसिबिलिटी रहेगी, या तो एक बड़ी कैंडल के साथ मार्केट को इसका ब्रेकआउट देके तब ऊपर निकलना पड़ेगा, नहीं तो अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया, फॉलोअर कैंडल मिली, तो आपको नेगेटिव साइड कुछ प्लान करना चाहिए कि मार्केट इस एरिया से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है।
तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आप मेरे सेटअप और स्ट्रेटजीज सीखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। अगर आप बेस्ट ब्रोकर या फिर एफएनओ के लिए किसी ब्रोकर को ढूंढ रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा आप Fyers में अपना Demat Account ओपन करा सकते हैं। मैं भी उसमें ट्रेडिंग करता हूं, काफी अच्छा इंटरफेस है और बहुत ईजी टू यूज है, तो उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम।